नमस्कार दोस्तों आज के हमारे इंडिया सर्च करे में है बानी वाली बंदगोपी और प्राठा विद्ध ही आज का ये नाश्ता हमने और्गैनिक पत्ता गोबी से बनाया है जो हमारे कुद के खेत में से आई है हमारे फार्म हाउस से आई है ये पत्ता गोबी इसे मैंने अच्छे से दो करके काट लिया है और तबे पे हम ये सबजी बना रहे हैं क्योंकि इससे इस सबजी का टेस्ट चेंज नहीं होता और्गैनिक इंडिया बनाने के लिए मैं आपको ये इंडियन रेसिपी दिखा रही हूँ देखिए मैंने बन्द को भी काट करके तबे पे रखी है जिसमें हमने थोड़ा सा तेल लेकर के जीरा डाला था जैसा कि हम आम तोर पर सबजियों में करते हैं लेकिन पानी वाली बन्द को भी जो है वो थोड़ा इंडिया में डिफरंट तरीके से बनाई जाती है आप देखते जाएं कि मैं ये कौन सा तरीका यूज कर रही हूँ ये जो मैं अभी सबजी बना रही हूँ ये बिलकुल गाओ का हरियाना के गाओ का एक तरीका है जिसमें सबजीयों में पानी का यूज ज़्यादा किया जाता है मैं मोस्टली लोग गौभी को बिना पानी के बनाते हैं लेकिन मैं पानी बाली गौभी आपको बनाना बता रही हूँ इधर हमने जो प्राठा लिया है हैवी फूड काते हैं हर्याना की लोग तो प्राठे में हमने इसे दूद से भी गोया है बाहर देखिए गार्डन में हमारे गार्डन देखिए गार्डन में कपड़े सुख चुके हैं तब तक लंच है लंच टाइम हो चुका है और बच्चे स्कूल से आने वाले हैं मैं खाना त्यार कर रही हूं आप देखते जाएए कि किस तरह से हमारा प्राठा जो है बच्चों के लिए जब हमें लंच त्यार करना है तो हम इस तरह से लंच तयार करते हैं इंडिया में मेरा ये चैनल जो है मैं खास करके सिर्फ nr.i. लोगों के लिए बनाती हूँ, क्योंकि मेरा ध्यान पैसे कमाने पे नहीं है, चाजा ध्यान मेरा यही है, कि इंडिया में डिफरेंट चीजे में उन्हें कैसे दिखा सकूँ, मेरे चैनल को कोई लाइक करें या ना करें, मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है, अगर आपको पसंद आता है, तो ह आपको अच्छा लग रहा है, तो शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें, डिफरेंट दिखाने का प्रयास रहता है, मेरा सम्तिंग कुछ भी आपको, मैं डिफरेंट और हेल्दी, और गैनिक इंडिया के दर्शन करवा सकूँ, क्योंकि अभी हमारे भारत में अपना पूरा टाइम लगाने लगे हैं, लेकिन जो लोग उस चीज से उपर आ चुके हैं, उन्हें गाउं जो है बहुआँ पशन हैं, तो जो लोग गाउं से नफरक करते हैं, वो इस चैनल केलिए नहीं बने हैं, जीने गाउं पशन हैं, वही इस चैनल को देखीए, तो देखिए आप हमारी सब्जी पक चुकी है और हमने इस पर ढखन जो था दूसरे परतन का लिया है तब यह पर हमने ढखन लगाने के लिए आप कोई भी ढखन यूज कर सकते हैं ढखकर इसको पकाना है ताकि इसकी जो निटीशन्स है वो यू के यू बने रहें इसके प्रियार हो चुका है और मैं इसको सब कर रही हूं एक प्लेट में बहुत ही अच्छा ब्लंच के लिए है या प्रेकफास्ट में भी आप बना सकते हैं रठा जो बनाया है उसमें दूज का और अजवायन का यूज किया था भी होते टाइम तो मैंने पहले से आटा भी गोक आखा था मैं इसका वीडियो आपको दिखाने ही पाई आप देख फिर्ड मैं आपको जब बनाऊंगी नया वीडियो तफ की एक कि कैसे मैंने इसको भीगोया था और ये हमारी और गैनिक पत्ता गोभी की पानी वाली सबजी हमने सर्व कर दी हैं इसी तरह के वीडियो आप देखने के लिए मेरे चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं लाइक करें और शिया करें थैंक यू